नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's vlog पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों से विंटर के एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही पॉपुलर प्लांट कैलेंडुला के बारे में बात करूंगा। बहुत सारे लोगों के साथ समस्या ये आती है कि उनके कैलेंडुला के प्लांट जो है वो अच्छे से फ्लावरिंग नहीं करते, फ्लावरिंग होती है तो फ्लावर्स की साइज़ छोटी आती है, या फिर स्टार्टिंग में फ्लावर्स बड़े आते हैं फिर धीरे धीरे करके उनकी साइज़ छोटी होती जाती है। तो बहुत ही कॉमन चीज़ें हैं जिनको करने के बाद आपको बहुत ही बेहतर रिजल्ट आपको अपने पौधे में देखने को मिलेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को बताऊंगा, वीडियो में लास्ट तक बने रहेंगे तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगी। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, कैलेंडुला जो है इसको ग्रो करने के लिए सबसे बेस्ट मीडिया जो होता है वो होती है वेल ड्रेन सॉइल, एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा रेत, एक हिस्सा कंपोस्ट। दूसरी चीज़ जो है वो है इसकी सनलाइट रिक्वायरमेंट के बारे में। ये फुल सन लविंग प्लांट है, मिनिमम छः से सात घंटे की धूप आपके इस पौधे को जो है चाहिए होगी अगर ये पौधा पॉट के अंदर लगा हुआ है तो। इसके बाद अगर बात करी जाए वाटरिंग की, तो ना ही ये पौधा ओवर मॉइस्चर रहना पसंद करता है। ओवर मॉइस्चर रहने पर भी पत्तियां पीली हो जाएगी, ग्रोथ डिस्टर्ब होगी, मतलब वो पौधे बिल्कुल मरीले से रहेंगे, उनके अंदर ग्रोथ आपको नज़र नहीं आएगी। अभी देखिए मेरे एक एक पौधों के अंदर जो है वो इतने इतने ज़्यादा शूट्स निकल आए हैं कि पूरा जो है वो एक झाड़ सी बन गई है इनकी। तो अगर ज़्यादा पानी इनके अंदर स्टैंड होगा तो होगा क्या कि ये धीरे धीरे करके इसकी ग्रोथ जो है वो बिल्कुल रुक सी जाएगी, पौधा मरिल्ला सा एकदम हो जाएगा, क्योंकि इसकी जड़ें गलने लगेंगी और जब जड़ें गल जाएंगी तो वो फूड जो पौधे को मिलना चाहिए वो ऊपर तक नहीं आ पाएगा, तो ग्रोथ नहीं हो पाएगी। और रही बात अंडर मॉइस्चर रहने की, तो अगर आप पानी कम देंगे तो भी इस पौधे के साथ समस्या है। बिल्कुल भी वाटर स्टोर नहीं होता है इसकी पत्तियों के अंदर। जैसे ही अंडर मॉइस्चर हुआ, आ, कुछ घंटों के बाद जो है इसकी पत्तियां बिल्कुल मुरझा कर लटक सी जाती हैं और उस कंडीशन में भी एक बार पानी देने के बाद आपका पौधा रिकवर तो करेगा, लेकिन कुछ पत्ते जो है कुछ दिन के बाद येलो होकर ख़राब होने लगेंगे। तो ये है पानी देने की बात। रही बात खाद की, तो एक हिस्सा जो कंपोस्ट आप सॉलिड पार्ट देंगे रिपोर्टिंग के टाइम पर, वो इसके लिए काफ़ी नहीं होगा। हर पंद्रह दिन के अंतराल पर आपको इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र ज़रूर देना होगा। मैंने अभी इसके पहले पंद्रह दिन में जो है इसको सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र दिया था और अभी मैंने एक ब्लॉग आप लोगों के साथ शेयर किया था, गार्डनिंग ब्लॉग, जिसके अंदर मैंने बताया था कि मैंने अपने पौधे को जो है लिक्विड फर्टिलाइज़र पौधों को दिया, तो उसके अंदर मैंने इसको जो है गोबर की खाद जो होती है उसका लिक्विड फर्टिलाइज़र जो है बनाकर मिट्टी के अंदर दिया था। उसके अंदर मैंने थोड़ी सी सरसों खली भी मिक्स करी थी।
सरसों खली बहुत अच्छा रिजल्ट देगी जो है, अगर आप समय समय से उसका इस्तेमाल करते रहेंगे। अब बात कर लेते हैं इसके बेसिक टिप्स जिनकी वजह से इनके अंदर फ्लावर्स नहीं आते हैं या फ्लावर कम आते हैं या फ्लावर की साइज़ छोटी आती है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूँ, मिट्टी बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट होती है। जिस मिट्टी के अंदर पौधा लगा होता है वही पौधे की जो है ग्रोथ, फ्लावरिंग एटसेट्रा को जो है वो डिसाइड करती है। मिट्टी आप बहुत ध्यान से बनाइए। मिट्टी बनाते समय इक्वल क्वांटिटी जो है आपको रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके यहाँ की मिट्टी ज़्यादा रेतीली है तो आप कंपोस्ट और गार्डन सॉइल का इस्तेमाल ज़्यादा कीजिए, वहाँ पर आप जो है सैंड का यूज कम कीजिए। वहीं चिकनी मिट्टी अगर ज़्यादा है तो वहाँ पर मिट्टी का इस्तेमाल कम कीजिए, कंपोस्ट और रेत की मात्रा को बढ़ा लीजिए। तो ये मिट्टी का आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। दूसरी चीज़ जो सनलाइट रिक्वायरमेंट मैंने बताई उसी से जुड़ी हुई है। कम धूप अगर आपके पौधे को लगेगी तो फ्लावर्स अगर आएंगे तो फ्लावर्स की साइज़ छोटी होगी, या फिर फ्लावर्स नहीं आएंगे पौधा ऐसे हरा भरा घना दिखाई देगा। हालांकि मेरे पौधे के अंदर कलियां बन गई हैं पूरी तरीके से। ये मेरा ये वाला प्लांट कुछ फ्लावरिंग में लेट है, बाकी जो है इन सब के अंदर अच्छे से फ्लावरिंग जो है वो शुरू हो चुकी है। और इस वाले प्लांट के अंदर से तो मैं तोड़ तोड़ कर फेंकता भी रहता हूँ। यहाँ पर देखिए, ये देखिए, यहाँ से मैंने तोड़ कर निकाला था यहाँ अंदर से। और तो मतलब धूप आपको आपके इस पौधे को जो है अच्छी चाहिए होगी, अच्छी धूप मिलेगी तभी फ्लावर्स की साइज़ भी अच्छी आएगी और फ्लावर्स की क्वांटिटी भी ज़्यादा आएगी। अगली बात मैं अगर कर लूँ आपके इस पौधे के बारे में फर्टिलाइज़र की, हाँ तो फर्टिलाइज़र हर पंद्रह दिन के अंतराल पर आपको ज़रूर देना है। बिना फर्टिलाइज़र जो है आपको वो बेहतर रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। कैलेंडुला का प्लांट जो होता है उसमें नीचे की जो पत्तियाँ होती हैं वो कुछ दिनों के बाद येलो होने लगती हैं। कभी कभार ये ओवर वाटरिंग के वजह से होता है, कभी कभार अंडर वाटरिंग की वजह से, और कभी कभार ये दोनों चीज़ें अगर नहीं होती हैं तो आपको ये समझना चाहिए कि हर एक चीज़ का जो है एक लाइफ साइकिल होता है। अगर वो लाइफ साइकिल कंप्लीट हो जाती है तो फिर अगर पत्ते येलो हो रहे हैं पुराने नीचे वाले तो फिर आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, तो वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ट्रीटमेंट नहीं देना है पौधे को। नॉर्मली जो है वो पत्ते तोड़कर निकाल देना है, जिससे एक्स्ट्रा फीड जो है या पौधा उसको फीड देकर उसको ज़िंदा रखने के लिए बहुत ज़्यादा जो है वो ताकत ना लगाए, नई ग्रोथ या और नई फ्लावरिंग पर लगाए। तो ये चीज़ भी आपको करनी है। मैंने आप लोगों को बताया कि मैं फ्लावर्स तोड़ तोड़ के निकालता रहता हूँ, जिसका मतलब होता है डेड हेडिंग, मतलब डेड फ्लावर्स जो होते हैं अभी हमको उनको अंदर सीड नहीं बनने देना है, क्योंकि अभी बहुत स्टार्टिंग पीरियड में हैं ये सारे। बाद में जब ये फ्लावरिंग जो है अपनी कंप्लीट करने लगेंगे तो फिर हम छोड़ सकते हैं, मतलब जब ये अपना पूरा फ्लावरिंग पूरी कंप्लीट कर चुका होगा पौधा तो हम इसके अंदर कुछ फूल जो है वो छोड़ देंगे बीज बनने के लिए। अभी भी अगर हम बीज बनने के लिए छोड़ेंगे तो पौधा जो है वो जितना फ्लावर्स इसको प्रोड्यूस करना चाहिए उतना नहीं करेगा, बल्कि जो है वो बीज बनाने पर ही अपना सारा ध्यान लगा देगा। तो डेड हेडिंग बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
इसके अलावा जो है पौधों के अंदर अगर आपको फ्लावरिंग इतने, इतना करने पर भी नहीं मिल रही है तो आपको करना क्या है कि चार दाने डीएपी के, थोड़ी सी जो है आपकी सीवीड ग्रेन्यूल्स वो ले लेनी है और उसके साथ जो है आपको थोड़ा सा सरसों खली का पाउडर बनाना है और पॉट के आसपास जैसे ये जगह जो आपको दिख रही है इसी में जो है मिट्टी की गुड़ाई करके जो है वो थोड़ा-थोड़ा डाल देना है। लेकिन अगर पौधा फ्लावरिंग कर रहा है तो फिर एक्स्ट्रा जो है इन फीड्स को देने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो सब कुछ करके थक चुके हैं, सारी सूटेबल कंडीशंस है, लेकिन फिर भी फ्लावर्स की साइज़ बड़ी नहीं हो रही है या फिर फ्लावर्स जो हैं अच्छी क्वांटिटी में नहीं आ रहे हैं। अब जो मैं एक चीज़ बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर आपने सब कुछ कर लिया है तो आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि ये हाइब्रिड और देशी दो वैरायटी में आते हैं। देशी वैरायटी के अंदर इन पंखुड़ियों में जो है क्वांटिटी कम होती है, मतलब वो उतने सघन नहीं खिलते हैं, थोड़ी लंबी लंबी पंखुड़ियाँ होती हैं और इतना घना शेप नहीं होता है फ्लावर का, जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है बिल्कुल गेंदे के आकार के फ्लावर्स इसके अंदर खिल रहे हैं, तो वो शेप आपको नहीं दिखाई देगा। लंबी लंबी पंखुड़ियाँ होंगी और वो फ्लावर्स की साइज़ भी छोटी होगी और पौधे फूल उतने घने भी नहीं आएंगे, हालांकि फूल ज़्यादा क्वांटिटी में आएंगे। मैंने पिछले सीजन्स में उनको भी लगाया था, लेकिन इस बार मुझे बहुत ही बढ़िया कैलेंडुला के सीड्स जो है वो मिले हुए हैं। फ़िलहाल ये है आपको मतलब अच्छी क्वांटिटी क्वालिटी के सीड्स और अच्छी क्वालिटी के पौधे भी लाना आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नई अपडेट के साथ मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक care.